Hello guys, welcome to my YouTube channel. हम लोग Random Forest पढ़ रहे थे और हमने दो तीन टॉपिक्स भी कवर कर लिए। अब हम लोग एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करेंगे कि Bagging जो हमने इसके जस्ट पहले पढ़ा और Random Forest जो हम अभी पढ़ रहे हैं, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। सो, मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि Random Forest internally is an implementation of Bagging, but दोनों में कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस भी हैं। In fact this is a very good interview question कि Random Forest और Bagging में एग्जैक्टली क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम वही कवर करने वाले हैं। मैं आपको दो डिफरेंसेस बताऊंगा, ठीक है। सो जो पहला डिफरेंस है वो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, वो आपको शायद अब तक पता चल चुका होगा कि Bagging में आप क्या कर सकते हो, आप डिफरेंट एल्गोरिदम्स यूज कर सकते हो। मतलब if you want आप एक Bagging ensemble बना सकते हो using decision trees, but you can also make a Bagging ensemble using KNN. मतलब आपके सारे बेस एस्टिमेटर्स या तो डिसीजन ट्री हो सकते हैं, या फिर सारे बेस एस्टिमेटर्स KNN हो सकते हैं, या फिर SVM भी हो सकते हैं, ठीक है। इनफैक्ट आप और भी एल्गोरिदम्स ट्राई करते हो, बट आपको ये तीनों ही सबसे अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। So in short, Bagging is a general technique जिसके अंदर बेस एल्गोरिदम में आप कोई भी एल्गोरिदम यूज कर सकते हो, ठीक है। बट Random Forest में जो बेस एल्गोरिदम है वो सिर्फ और सिर्फ डिसीजन ट्री होता है। मतलब डिसीजन ट्री को मिला के ही Random Forest बनता है। आप KNN, SVM या फिर कोई और एल्गोरिदम यूज नहीं कर सकते, ठीक है। मैं आपको इसका एक लॉजिकल एक्सप्लेनेशन दे सकता हूँ, और वो ये है कि अगर आप scikit-learn में जाओ और scikit-learn में अगर आप Bagging क्लासिफायर ओपन करो तो you would see कि वहां पर आपको एक पैरामीटर मिलेगा जिसका नाम होगा बेस एस्टिमेटर। अब ये बेस एस्टिमेटर क्या होता है कि यहाँ पर आप अलग-अलग एल्गोरिदम सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर इसका वैल्यू नन है तो base estimator decision tree classifier होता है, या फिर आप जो भी देना चाहो। वेयर एज अगर आप सर्च करो sklearn Random Forest classifier, तो यहाँ पे आपको ऐसा कोई पैरामीटर नहीं दिखाई देता। See, number of estimator select करने का पैरामीटर है, बट बेस एस्टिमेटर सेलेक्ट करने का पैरामीटर नहीं है। सो दिस एक्चुअली शोज कि पहला डिफरेंस क्या है Random Forest और Bagging में। मैं एक बार समराइज कर रहा हूँ। Bagging में आपके बेस मॉडल्स किसी भी एल्गोरिदम से बन सकते हैं। Random Forest में देयर इज अ रिस्ट्रिक्शन कि वो बेस मॉडल सिर्फ डिसीजन ट्री ही हो सकता है, ठीक है। अब ये जब मैंने पहली बार पढ़ा था तो मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन आया था कि what if मैं एक Bagging क्लासिफायर बनाता हूं और इसके सारे बेस मॉडल्स को मैं डिसीजन ट्री बोल देता हूँ या डिसीजन ट्री रख लेता हूँ, तो क्या अब ये पूरी चीज Random Forest है? क्या अब ये पूरी चीज Random Forest है? The answer is no. अभी भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, ठीक है। मतलब I guess आपको ये पॉइंट समझ में आ रहा है कि अगर आप Bagging एनसेम्बल या एनसेम्बल क्रिएट कर रहे हो using decision tree, it is not exactly Random Forest, there is one more difference, ठीक है। और वो डिफरेंस आता है फीचर सिलेक्शन में या फीचर सैम्पलिंग में, जिसको आप कॉलम सैम्पलिंग भी बोलते हो। सो I guess आपको बेसिक फंडा तो पता है Bagging का कि आप क्या करते हो, आप सैम्पलिंग करते हो, मतलब आप बेस मॉडल्स को सबसेट ऑफ डेटा देते हो, और वो सबसेट कैसे क्रिएट होता है, यूजिंग सैम्पलिंग। अब ये सैम्पलिंग दो टाइप का होता है, रो सैम्पलिंग एंड फीचर या फिर कॉलम सैम्पलिंग, ठीक है। तो आप अपने बेस मॉडल को सबसेट ऑफ द डेटा दे रहे हो using row sampling plus feature sampling, ठीक है। अब जो फीचर सैम्पलिंग होता है, एज इन जो आप अलग-अलग कॉलम्स देते हो, अ, अपने बेस एस्टिमेटर्स को, वो दोनों अलग-अलग ढंग से दिया जाता है Bagging और Random Forest में। अब ये वाला पॉइंट थोड़ा सा ट्रिकी है, एक बार इसको आराम से समझते हैं। So let me give you an example. So हम दो पैरेलल एग्जांपल्स लेते हैं। मान लो ये एग्जांपल है Bagging का, ये Bagging का एग्जांपल है, और यहाँ पे जो एग्जांपल है ये Random Forest का एग्जांपल है। This is Random Forest, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास एक डेटा सेट है, यहाँ पे मेरे पास एक डेटा सेट है, और ये सारे के सारे बेस मॉडल्स जो हैं ये डिसीजन ट्रीज हैं, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, ठीक है। अब देखो क्या डिफरेंस होता है कि मान लो आपके इस डेटा सेट में देर आर फाइव कॉलम्स, और आपने डिसाइड किया कि कॉलम सैम्पलिंग करके मैं हर बेस एस्टिमेटर को सिर्फ दो ही कॉलम्स दूँगा, राइट। तो अब क्या होगा कि हर जो डिसीजन ट्री फॉर्म होगा वो सिर्फ दो ही कॉलम्स के ऊपर फॉर्म होगा, राइट। तो अब क्या होगा कि श-, एकदम शुरू में ही आप डिसाइड कर लोगे, आपके ड-, जब आप मान लो इस डिसीजन ट्री के लिए मान लो आप डेटा क्रिएट कर रहे हो, तो आप अपने पाँचों कॉलम्स में रैंडमली दो कॉलम सेलेक्ट कर लोगे। मान लो वो दो कॉलम्स है वन एंड थ्री, और रोज आप सारे के सारे दे रहे हो, मान लो ऐसा कि रोज सारे के सारे दे रहे हो। तो अब क्या होगा, ये जो डिसीजन ट्री बनेगा इसमें सिर्फ यही दोनों कॉलम्स यूज होंगे, वन एंड थ्री, और कोई भी कॉलम यूज नहीं होगा। सिमिलरली मान लो जब हम इसके लिए डेटा क्रिएट कर रहे थे तो सिंस हमें फिर से दो ही कॉलम्स चाहिए, तो मान लो वो दो कॉलम्स हुए फोर एंड फाइव, तो अब यही दो कॉलम से ये पूरा ट्री बनेगा। सिमिलरली इसमें मान लो वन एंड फोर सेलेक्ट हुए, तो अब सिर्फ वन और फोर से ही ये पूरा ट्री बनेगा। मतलब जब ये ट्री बनेगा तो हर स्प्लिटिंग जो होगा, हर जो स्प्लिटिंग होगा वो या तो कॉलम नंबर वन से होगा या फिर कॉलम नंबर थ्री से होगा। I hope आपको समझ में आ रहा है। This is column sampling in bagging, this is column sampling in bagging. अब Random Forest में आप जब सेम काम करोगे तो देखो क्या डिफरेंस आता है कि मान लो यहाँ पे भी आपने डिसाइड किया कि आप कॉलम सैम्पलिंग करोगे और आप दो कॉलम्स दोगे हर डिसीजन ट्री को। तो अब यहाँ पे जब ट्री फॉर्म होता है ना, तो हर बार जब नोड क्रिएट होने वाला होता है आपके डिसीजन ट्री का, तो हर बार सैम्पलिंग होता है। जैसे कि जब पहला नोड बन रहा था तो मान लो कि दो कॉलम सेलेक्ट हुए टू और थ्री, तो ये जो पहला नोड है ये या तो टू से बनेगा या तो थ्री से बनेगा, राइट। फिर अब नेक्स्ट नोड जब बनाना था तो फिर से सैम्पलिंग हुआ, one two three four five में फिर से सैम्पलिंग हुआ और यहाँ पे सैंपल हो क्या है फोर और फाइव। तो अब ये जो अगला नोड है ये फोर या फाइव से बनेगा। सिमिलरली जब ये नोड बना था तो सेलेक्ट हुआ टू और वन, तो अब ये वाला नोड या तो टू से बनेगा या तो वन से बनेगा। इन शॉर्ट आप यहाँ पे और ज्यादा रैंडमनेस लेके आ रहे हो। और थोड़े से स्ट्रिक्ट टर्म्स में बात करें तो यहाँ पे जो कॉलम सैम्पलिंग होता है वो ट्री लेवल पे होता है। This is tree level column sampling, मतलब ट्री बनने के पहले ही फाइनलाइज हो जाएगा कि कौन से दो कॉलम्स यूज होंगे वो ट्री को बनाने में, उसके अलावा और कोई कॉलम नहीं होगा। वेर एज यहाँ पे जो है वो नोड लेवल सैम्पलिंग होता है, मतलब हर बार नोड बनाने के पहले रैंडमली सेलेक्ट किए जाएंगे दो कॉलम्स, अगर आपने दो कॉलम डिसाइड कर रखा है मैक्स फीचर्स, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है जिसकी वजह से कई बार Random Forest का performance is better than bagging most of the times, ठीक है, क्योंकि यहां पर आप एक्स्ट्रा रैंडमनेस ला रहे हो using this node level column sampling, ठीक है। ये मैं आपको एक्चुअली प्रूव करके दिखा सकता हूँ, ये जस्ट रॉ थ्योरी नहीं है। मैंने यहाँ पर एक नोटबुक क्रिएट किया है और मैं उसके थ्रू आपको दिखाता हूँ कि सच में मैंने जो बात अभी आपको बताई वो सच है, ठीक है। तो हम एक डेटा सेट के ऊपर काम कर रहे हैं। इस डेटा सेट के अंदर पांच इनपुट कॉलम्स हैं और एक आउटपुट कॉलम है, ठीक है। ये देखो, अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक Bagging क्लासिफायर बना रहा हूँ और उस Bagging क्लासिफायर में मैं पहले से बता रहा हूँ कि मुझे कॉलम सैम्पलिंग करना है, ठीक है। मुझे कॉलम सैम्पलिंग करना है और मुझे कितने कॉलम्स लेने हैं, मुझे दो कॉलम्स लेने हैं। तो रैंडमली मुझे इन पांच में से दो कॉलम सेलेक्ट करने हैं, ठीक है। और अब ये ट्री लेवल पे हो जाएगा, मतलब हमारे ट्री में वही दो कॉलम्स बार-बार दिखाई देंगे। सो मैंने ये ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, मॉडल को ट्रेन किया और अब मैं प्लॉट ट्री को जब रन कर रहा हूँ तो मुझे मेरा ग्राफ दिखाई देगा। और ये देखो गाइस, आप कोई भी नोड पे अगर चेक करो तो यहाँ पे आपको एक्स वन दिखाई दे रहा है, एक्स जीरो दिखाई दे रहा है। तो ये दो कॉलम सेलेक्ट हुए, जीरो और वन। यहाँ पे भी एक्स वन है, यहाँ पे भी एक्स वन है, यहाँ भी एक्स वन है, एक्स वन है, एक्स वन है, एक्स जीरो है, एक्स वन है, एक्स जीरो है। You would see कि पूरे के पूरे डिसीजन ट्री में किसी भी नोड में जब स्प्लिटिंग हो रहा है तो वो या तो जीरो पे हो रहा है या तो वन पे हो रहा है, इसके अलावा और कोई कॉलम टच नहीं हुआ। This proves कि Bagging में जो कॉलम सैम्पलिंग होता है वो ट्री लेवल होता है, मतलब ट्री बनने के पहले ही फाइनलाइज हो गया कि देखो भाई जो ट्री बनेगा वो इन्हीं दो कॉलम से बनेगा, इनके अलावा हम कोई और कॉलम्स को टच नहीं करेंगे, ठीक है। अब मैं सेम एग्जांपल आपको दिखाता हूँ Random Forest में। यहाँ भी हमने डिसाइड किया कि मैक्स फीचर्स होंगे दो। मॉडल को हमने ट्रेन किया और मॉडल को हमने प्लॉट कर दिया। बट यहाँ पर देखो सबसे पहले x1 पे स्प्लिटिंग हुआ, फिर यहाँ पे भी x1 पे, यहाँ पे x3 पे, तो ऑलरेडी दो कॉलम्स आ चुके हैं, ठीक है। फिर x2 भी आ गया तो तीन कॉलम्स आ चुके हैं, x0 भी आ गया तो चार कॉलम्स आ चुके हैं, और x4 भी आ गया, मतलब पांचों कॉलम्स आ चुके हैं। सो यू कैन सी यहाँ पर नोड लेवल स्प्लिटिंग हो रहा है। सो जब ये नोड फॉर्म हो रहा है तो पहले आप डिसाइड कर रहे हो कि कौन से दो कॉलम्स के ऊपर हम ये नोड फॉर्म करेंगे, वो x1 निकला, ठीक है। फिर आप यहाँ पे फिर से रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हो, फिर आप यहाँ पे फिर से रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हो, यहाँ भी हर नोड पे आप नोड लेवल सैम्पलिंग कर रहे हो, जिसकी वजह से आपका जो Random Forest है उसमें रैंडमनेस थोड़ा ज्यादा है, और रैंडमनेस ज्यादा होने से आपकी ऑनसॉम्बल, जो बेस मॉडल्स होते हैं वो ज्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। ये थ्योरी हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है, ठीक है, कि जितना ज्यादा रैंडम हो और एक्यूरेसी जस्ट 50% से ज्यादा हो तो आपका ऑनसॉम्बल मॉडल बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, ठीक है। जितना ज्यादा रैंडमनेस, जितना ज्यादा difference between the base models, उतना ज्यादा अच्छा performance, and that is why most of the times Random Forest beats bagging classifier, ठीक है। बट आपको दोनों ट्राई करके देखना चाहिए, ठीक है। आई होप मैं ये पूरा चीज आपको समझा पाया। This is a good interview question. कई बार मैंने सुना है स्टूडेंट से ये क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछा गया है कि Bagging और Random Forest के बीच में क्या डिफरेंस है बताओ। And most of the times students बस एक ही डिफरेंस बता पाते हैं कि Bagging में आप मल्टीपल एल्गोरिदम्स यूज कर सकते हो, Random Forest में सिर्फ डिसीजन ट्री यूज कर सकते हो। फिर लोग काउंटर क्वेश्चन पूछते हैं कि अगर मैं Bagging डिसीजन ट्री लेकर के बनाऊंगा तो क्या वो Random Forest है, और यहाँ पे बहुत सारे लोग फंस जाते हैं और वो बोलते हैं हाँ, बट आंसर गलत है, दोनों में अभी भी डिफरेंस है। और वो डिफरेंस क्या है, कॉलम सैम्पलिंग कैसे हो रहा है। Bagging में इट इज ट्री लेवल और Random Forest में it is node level. I hope ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। That's it, thanks for watching, bye.